एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आधुनिक युग में और भारत का Democracy में क्षमता सबसे इंपॉर्टेंट है। ताकतवार और ताकतवर इंसान और ताकतवर कम्युनिटी ही ये देश को शासन करता है। जिसका पास ताकत नहीं होता, क्षमता नहीं होता, वो भारत में जलील का जिंदगी जीने के लिए मजबूर हो जाता है। कभी दो वक्त का रोटी के लिए तरसता है तो कभी अच्छा मकान के लिए तरसता है, तो कभी एजुकेशन के लिए तरसता है, तो कभी रात का खाना के लिए सोचता है। सन 1936 थर्टीथ में दादर, बम्बई, आज का मुंबई, बाबा साहेब इसके बारे में क्या कहते हैं? साथियों, आप लोगों का रेफरेंस के लिए मैं बता दूं, ये पेज 119 वॉल्यूम 17 पार्ट थर्ड पैराग्राफ 2 में देखने के लिए मिलता है। बाबा साहेब भारत में रहने वाले दबे कुचले लोग, यानी आज का वो भी टोटल बहुजन समाज को संबोधित करते हुए ये कहते हैं, achieve the power first. Bharat में खुशी से जीना है तो पहले क्षमता को हासिल करना होगा। उनका स्पीच में बाबा साहेब अंबेडकर ये कहते हैं, क्षमता को कैसे हासिल किया जाता है। तीन क्षमता के बारे में कहते हैं और चौथा क्षमता, ये तीन क्षमता का बलबूते पर चौथा क्षमता अपने आप आ जाता है। पहला क्षमता क्या है? मैन पावर। दूसरा क्षमता क्या है? मनी पावर। तीसरा क्षमता क्या है? नॉलेज और संगठन। और ये तीन इकट्ठा हो जाने से राजनीतिक ताकत अपने आप मजबूत हो जाता है। लेकिन भारतवर्ष में कैसे मार्शल कम को मैन पावर से कमजोर किया गया, संपदा से बेदखल किया गया, शिक्षा से बेदखल किया गया। ये क्षमता को हासिल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बाबा साहेब लोगों को बताते हैं। थर्टी मई 1936 दादर में। साथियों, हम तो बहुजन है। बाबा साहेब कहते हैं हम मेन पावर है हमारा पास। आज का तारीख में दादा साहेब कांशीराम का लैंग्वेज से हम बहुजन है 85 परसेंट, लेकिन हम ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, इसीलिए हमको कोई भी मारता है। हम ऑर्गेनाइज नहीं है, वी आर डिवाइडेड. कैसे हम डिवाइड है? हम कास्ट विद इन कास्ट में ही फाइट करते हैं। बाबा साहेब इसीलिए यहां कहते हैं, जब कास्ट को लेके आप प्राउड करेंगे, आपका कास्ट का सब कास्ट के अंदर ही आप रह जाएंगे तो आप बहुजन बन नहीं पाएंगे। उस वक्त शूद्र शब्द यूज किया करते थे बाबा साहेब। एक चमार, आपने चमार कास्ट में वो रह जाएगा, वो भंगी को शादी नहीं करेगा। एक अहीर, वो खुद को अहीर समाज के लिए वो तरसेगा, वो अहीर को छोड़कर डूम को शादी नहीं करेगा। जब ऐसा होगा तो उनका मेन पावर अपने आप कमजोर होता है। हमारा 85 परसेंट मेन पावर को सब कास्ट में डिवीजन करके ही हमें कमजोर बनाया गया है। इनको छोड़ना होगा और हम लोगों को ऑर्गेनाइज होने से हम मेन पावर बन जाते हैं। जब मेन पावर बन जाता है तब वो बहुजन बन जाता है। जब वो बहुजन बन जाता है तो अपने आप ताकत उनका सामने आ जाता है, उन्हें कोई मारने वाला नहीं है। इनको बाबा साहेब अंबेडकर ऑर्गेनाइज कहते हैं, तथागत बुद्ध संघ कहते हैं। आज भी हम लोग सब कास्ट में डिवाइड होकर रह गए हैं। जब कोई भी व्यक्ति अपना सब कास्ट को लेकर प्राउड करेगा वो सब कास्ट में ही रह जाएगा, वो बहुजन बन नहीं पाएगा। ये मनुवादी हिंदू धर्म में हमें ऐसे ही सब कास्ट करके रख दिए हैं और हम यूनाइटेड हो नहीं पा रहे हैं, इसीलिए हमारा मेन पावर कमजोर है और भारत में हमें मारा जाता है। जलील का जिंदगी जीने के लिए हम मजबूर हो जाते हैं। बाबा साहेब इसीलिए कहते हैं, दादर में कास्ट का अंदर जो कास्ट का जो प्राउड है, अपना खुद का कास्ट के लिए इनको छोड़ना होगा, उनसे निकलकर आपको बहुजन बनना होगा, शूद्र समाज बनाना होगा, तब जाके आप 85 बनेंगे, आपको कोई माइनॉरिटी ट्रीट नहीं करेगा। जब आप schedule caste schedule tribe, Baba Saheb आज का तारीख में संविधान में schedule caste schedule tribe OBC बना दिए हैं। आप शेड्यूल कास्ट से निकलकर खुद को चमार डिक्लेयर कर देंगे, आप शेड्यूल कास्ट से निकलकर खुद को डोम डिक्लेयर कर देंगे, आप शेड्यूल कास्ट से निकलकर खुद को वाल्मीकि डिक्लेयर कर देंगे, तो आप माइनॉरिटी बन जाते हैं। जब आप माइनॉरिटी बनते हैं तो आपको वहां मारा जाएगा। आप शेड्यूल कास्ट बन जाइए, आप शेड्यूल ट्राइब बन जाइए, आप ओबीसी बन जाइए, और तीनों को मिलाकर जब हम बहुजन बन जाते हैं तो ताकत इकट्ठा होता है। लेकिन आज का तारीख में नया ट्रेंड चल रहा है भारतवर्ष में, खुद को कास्ट डिक्लेयर करके माइनॉरिटी बन रहे हैं बहुजन समाज। इसलिए आज हम क्षमता से दूर है। बाबा साहेब कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। तनिक आप भलुम सत्रह part third page 119 paragraph 2 देखिए। सेकंड स्ट्रेंथ कहते हैं बाबा साहेब वेल्थ। आज उस दिन भी हमारा वेल्थ नहीं था, मैन पावर था, लेकिन मैन पावर को हम लोग माइनॉरिटी कर रहे थे उस दिन भी, आज भी मैन पावर को हम माइनॉरिटी कर रहे हैं, छोटा छोटा कास्ट के नाम पर। आज वेल्थ पावर हमारा पास नहीं है, उस दिन भी नहीं था। ये मनुवादी जानबूझकर जानबूझकर हजारों सालों से हमें इकोनॉमिक से दूर रखा है। यानी हमारा लोगों के पास कोई अपना व्यवसाय नहीं है, कोई इंडस्ट्री नहीं है, कोई अच्छा सर्विस नहीं है, लैंड नहीं है। इसलिए मनुवादी हमारा ऊपर ब्रेड फेंकते हैं और हम कुत्ते की तरह वो ब्रेड को इकट्ठा करने के लिए घूमते हैं।
और खुद की खुद लड़ते रहते हैं ब्रेड के लिए। आज वैसे ही हो रहा है। इलेक्शन पीरियड में मनुवादी पार्टी हमारा लोगों को ऊपर पैसा फेंकते हैं, पांच किलो राशन में वोट खरीद के ले जाते हैं, दो सौ रुपया में वोट खरीद के ले जाते हैं, क्योंकि गरीब, ये गरीब के कारण जब हमें अन्याय होता है, अन्याय के खिलाफ हम आवाज बुलंद कर नहीं पाते, क्योंकि भूखमरी, जब भूख होता है इंसान को, वो पेट के लिए तरसता है, वो शुद्ध बुद्ध खो जाता है, दिन रात सिर्फ ही सिर्फ जानवर की तरह पेट को खाना जुगा जुगाड़ करते करते उनका बौद्धिक शक्ति अपने आप फिनिश हो जाता है। एक परिस्थिति आज भारतवर्ष में वर्तमान मनुवादी सरकार कर चुका है। उस वक्त बाबा साहेब इन एक इन, इन कंस्पिरेसी को समझने के लिए दादर में बता रहे थे, तो मनुवादी हमारा ऊपर फेंकता है, ब्रेड फेंकता है, हम वो ब्रेड के लिए झगड़ते हैं। इसीलिए हम खाद्य के अभाव के कारण अपना बौद्धिक ताकत को खो जाते हैं। जब हमारा ऊपर कोई अन्याय होता है, वो अन्याय के खिलाफ हम आवाज बुलंद कर नहीं पाते। जिसको हम भरोसा करते हैं वो खुद को बेच देता है मनुवादी के सामने। हमारा लोगों का पास कैपेसिटी नहीं है, आज भी नहीं है अन्याय के खिलाफ कोर्ट जाने के लिए। मैं हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का बात नहीं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं लोअर कोर्ट, जो जो तालुका लेवल में, जो जेएमएफसी जैसे कोर्ट, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट जैसे कोर्ट, एसडीजीएम जैसे कोर्ट, छोटे छोटे अदालत में भी हम जाके अपना अन्याय के खिलाफ लड़ नहीं सकते, क्योंकि इकोनॉमिकली हम कमजोर है। हमारा कम्युनिटी में एडवोकेट नहीं है। जो भी एडवोकेट है ताकत के साथ वो लड़ नहीं पाता, क्योंकि वो खुद ही लड़ रहा है इस, इस झंझट में, वो भी अनफिट बन रहा है, क्योंकि समाज का साथ उनका भी कनेक्शन कट रहा है, कारण वो बाबा साहेब को नहीं जानता। इसीलिए हम कोर्ट में भी जा नहीं पाते और अपना सब कुछ खो बैठते हैं। तो थर्ड स्ट्रेंथ, मेंटल स्ट्रेंथ कैसे आएगा? भूखा प्यासा, घोर अभाव, परिवार को संभालने के लिए टेंशन, ऐसे व्यक्ति कैसे वो अपना बच्चों को एजुकेशन दे पाएगा? कैसे वो बौद्धिक तार्किक विचार को रिसीव कर पाएगा? वो अंधविश्वास कुसंस्कार में डूब जाता है। ऐसे करके भारतवर्ष में भारतीयों को ताकत को कमजोर कर दिए हैं। बाबा साहेब अंबेडकर 1936 दादर में ये बात बताते हैं। इसलिए तीन ताकत को इकट्ठा करना है और राजनीतिक ताकत को मजबूती के साथ यूटिलाइज करने से भारतवर्ष में बहुजन समाज भुखमरी से आजादी प्राप्त करेगा, जातिवाद से आजादी प्राप्त करेगा, मनुवाद से आजादी प्राप्त करेगा और इकोनॉमिक स्ट्रेंथ, मेंटल स्ट्रेंथ और मैन स्ट्रेंथ अपने आप आएगा। तो बाबा साहेब इसीलिए कहते हैं अचीव द पावर फर्स्ट. हमें पावर को अचीव करना है, कास्ट का बेड़ियों को तोड़ना है। जो सब कास्ट है वो सब कास्ट का बेड़ियों को तोड़ना है। कास्ट का अंदर डूबकर, कास्ट प्राइड करके सब कास्ट के अंदर घुस जाने से हम शेड्यूल कास्ट बन नहीं सकते, हम शेड्यूल ट्राइब बन नहीं सकते, हम ओबीसी बन नहीं सकते और बहुजन बनना दूर की बात बन जाता है। तो इनको तोड़ने के लिए बाबा साहेब कहते हैं और अपना ट्रेड बनाना है, अपना बिजनेस बनाना है, कानूनी ताकत से लड़ना है, ये बात बाबा साहेब कहते हैं। ये सब संभव है जब हम यूनाइटेड हो पाएंगे। जब हम यूनाइटेड हो पाएंगे, जब हम पॉलिटिकल ताकत को हासिल कर पाएंगे, पावर को अचीव कर पाएंगे। सूझबूझ इंसान आपको शरीर में अपने आप उदय होता है जब वो ज्ञान प्राप्त करता है। संघ ही सबसे ताकत है। तथागत बुद्ध संघ का द्वारा काम करते थे, इसीलिए 2000 साल तक संघ भारतवर्ष में ताकत का साथ आगे बढ़ा। कोई व्यक्ति पूजा, इसीलिए बाबा साहब कहते थे व्यक्ति पूजा खतरनाक है, क्योंकि व्यक्ति कुछ साल के लिए है। व्यक्ति मर जाने के बाद अपने आप सब खत्म हो जाता है, संघ कभी नहीं मरता। इसीलिए बुद्ध संघ, बुद्ध का संघ को फॉलो करने के लिए बाबा साहेब कहते हैं हम संघ होना है, छोटे छोटे कास्ट से डिवीजन होना बंद कर देना है। संगठन होके काम करने से भुखमरी से आजादी मिलता है, संगठन होके काम करने से अपना बिजनेस खड़ा करने के लिए ताकत मिलता है।
संगठन से काम करने से अपना इंस्टीट्यूशन चलाने के लिए ताकत मिलता है और अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हम बना सकते हैं। जैसे बुद्ध संघ अपना इंस्टीट्यूशन बना था, बुद्ध संघ अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का साथ साथ इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन भी चलाने के लिए लोगों को उत्साहित कर पाता था और पॉलिटिकल स्ट्रेंथ अपने आप कंट्रोल होता था। आज इस काम से हम बहुत दूर हैं। आइए हम सब मिलकर बाबा साहेब का ये सुंदर विचार को एक्सेप्ट करेंगे, जो विचार बाबा साहेब अंबेडकर उनका वॉल्यूम सत्रह पार्ट थर्ड पेज 119 में लिखे हैं। और ये बात थर्टीन्थ मई 1936 दादर, उस दिन का बॉम्बे, आज का मुंबई में हमारा लोगों को बताए थे। क्या आप बाबा साहेब को मानते हैं? क्या आप जय भीम करते हैं? हाँ, जब आप जय भीम कर रहे हैं तो सब कास्ट निकलिए, बहुजन बन जाइए। बाबा साहेब को मानते हैं तो बौद्धिक ताकत को जगाइए, बुद्धिमान बन जाइए, तार्किक बन जाइए, ताकि न्याय के लिए आप लड़ सके। बाबा साहेब को मानते हैं तो यूनाइटेड होके अपना कमर्शियल इंस्टीट्यूशन को बचाइए, जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी का अपना दुकान चलाता है, उसको बचाने के लिए आप कोशिश कीजिए। आप बाबा साहेब को मानते हैं तो बहुजन मीडिया को सब्सक्राइब कीजिए, बहुजन मीडिया को लाइक कीजिए, बहुजन मीडिया को फॉरवर्ड कीजिए, ताकि गोदी मीडिया कमजोर हो सके। आप बाबा साहेब को मानते हैं तो अपना एडवोकेट को चुनिए, अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बनाइए। जब बाबा साहेब का विचार का इंस्टीट्यूशन चलता है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, बुद्ध का विचार का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चलता है, जोर शोर से इनको बचाने के लिए कोशिश कीजिए, तब जाके अपने आप पॉलिटिकल पावर भी आता है और संघ चलता है, बुद्ध चलता है और डेमोक्रेसी में बहुजन समाज अपने आप ताकत होते हैं। ये बात डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर थर्टीन्थ में 1936 में आप लोगों को बता के गए हैं। क्या आप ये बात मानेंगे? आप सचमुच में अंबेडकरिस्ट है तो आज से बाबा साहेब को पढ़ना सीखिए। एडवोकेट महानंदिया जो बात बता रहे हैं इनको रिसीव मत कीजिए, पढ़िए, जानिए, उसके बाद इनको एक्सेप्ट कीजिए। इसीलिए मैं वॉल्यूम नंबर सत्रह part third page one one nine English writing का किताब पढ़ने से आपको ये बात पूरा मिल जाएगा और बाबा साहेब का सच्चा अनुयायी आप बनने के लिए ताकत बनेंगे। साथियों, इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और आज का जो विचार है इनको शेयर कीजिए ताकि हर कोई अंबेडकरवादियों को ये मिल सके और पावर कैसे अचीव होता है इसके बारे में उन्हें पता चल सके। Thank you. जय भीम।